दोस्तों ये घर पर ये घर पर वाश करने की वज़े से ये स्टेन आया है दोस्तों पैंड में देख लीजें तो इसको कैसे ठीक किया जाए ये हम देखते हैं अभी तो ये हो गई पैंड और यहां पर बहुत बड़ा वाइट पैच है दोस्तों तो इसको हम नॉर्मल पानी में डाल देने हैं सिर्फ पानी है इसमें और कुछ भी नहीं है 15-20 मिनिट रखते हैं फिर उसके बाद में देखते हैं दोस्तों ये साफ पानी में पैंड मैंने डिप की थी इसका थोड़ा बहुत कलर भी यूज है दोस्तों बट उससे ज्यादा देखिजीं ये जो जहाग है ना सोप और डिटर्जेंट का जहाग है दोस्तों इसको हमें निकाला है पूरा हंड्रेट परसें निकाला है दोस्तों देखिए ये सारा जहाग निकला है दोस्तों इसमें क्योंकि धो गएग्षालर के जो पैचेस है ना तो वो सोप और डिटर्जेंट के है तो अब इसमें में मैंने सिर्फ साफ पानी लिया है दोस्तों थोड़ा साइपानी लिया है मशिन में ज्यादा पानी नहीं लिया है तो अब यह मशिन को मैं दस मिनिट के लिए वॉश करता हूं इस पैन को और दोस्तों मैं अकली ही यह पैन वाश कर रहा हूं यह मतलब 60-70 रुपे का काम नहीं है दोस्तों यह देख लीजिए यह सारा कुछ जाग है ना पानी में जो जाग देख रहे हैं वह सारा कुछ पैंट से निकला है दोस्तों और कलर भी नहीं निकला है दोस्तों और यह रही पैंट तो इसको और एक प्रोसेस करनी अभी बाकी है देख लीजिए कितना सारा जाग इसमें से निकला है दोस्तों और एक फाइनल प्रोसेस करेंगे यह साफ पानी है दोस्तों इसमें थोड़ा और थोड़ा सा ऐसीडिक और इस प्याड़ को इसमें दूबा देटा हुआ दो तिर मिनिट के लिए अब इस प्याड़ को हैड्रो करेंगे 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 करेंग तो पहले से थोड़ी बहुत ठीक हो गई है और क्या ही कर सकते हैं अकेली पैंड मैंने वाश किये दोस्तों सिर्फ और सिर्फ वीडियो बनाने के लिए इतने बड़े मशीन में तो इस वीडियों को ज्यादा से लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए धन्यवा दोस्तों इंपोर्टन लॉन्डरी के जो प्रोड़क्ट होते हैं जो मैं ऑनलाइन मंगवाता हूं या मेरे नॉलेज में है कि ये सब के लिए यूसफूल होंगे तो उसकी ऑनलाइन बाइलिंग हमेशा में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देता हूं तो जाके आप बाई कर स जय हिंक वंदे मातर जय स्त्री राम धन्यवाद दोस्तों